मध्यप्रदेश के कई मजदूर बाहर के राज्यों में फसे हैं कोई महारास्ट में है कोई गुजरात में कोई अनराज्यों में है लागडाउन की अबदि बढ़ने के कारण वो मध्यप्रदेश लोट नहीं पा रहे हैं हमने याथा संभब कोस्स किये अलग-अलग राज्यों के मुख्वंतों से बात करके कि उनके आवास और भोजन की विवस्था भई हो वो कस्ट में है उसलिए उनकी तातकालिक आवसक्ता पूरी करने के लिए आज मैंने फैसला किया है जैसे हर एक मजदूर के खाते में एक हजार रुपया डाले जाएंगे हम यहां पैसा डालेंगे उनके खाते में और वो जहाँ है यह पैसा निकाल सकेंगे और मैं मजदूर भाईयों बेहनों से कहना चाहता हूँ वो चिंता ना करे आवसकता पड़ी तो और पैसे भेजे जाएंगे जो जहाँ है वही रहे दिक्कत और परिसानी में सरकार आपके साथ खड़ी है मैं सभी जन प्रतिद्यों से आभान करता हूँ मानी सांसत गर्ण, मानी विधायक गर्ण कि उनके छेत्र के जो मजदूर जहां फसे है ततकाल उनकी सूची बनाके मुख मंत्री कारेले को भिजवाए, कलेक्टर्स को भिजवाए और जैसे जैसे सूची आती जाएगी उनका एकाउंट नमबर आता जाएगा उनका कॉंटेक्ट नमबर आ जाए हम ततकाल उनके खाते में पैसे डालते जाएंगे आवे सकता पड़ी तो और मदद करेंगे संकट के समय सरकार अपने मजदूर भाई बेहनों के साथ खड़ी है और मधपदेश में भी अलग-अलग जगे है फसल की कटाई के बाद मजदूरों के पास काम खतम हो गया है उन मजदूरों के भी भोजन की आवास की पूरी ववस्ता बनाने के निर्देश में कलेक्टर्स को दे रहा हूँ जन्पृतिदी भाई बैन भी चिंता करेंगे उनकी उनके लिए अन्नकी रासन की कोई कमी नहीं आने दी जाएगी अभी जितने रासनकार्ट धारी है उनको इस महीने से फिरम तैयारी कर रहे हैं दो-दो महीने का रासन देने का निसुल्ख पृति बैक्ति पांच किलो चावल या ग्यहूं एक किलो दाल लेकिन जिनके पास रासनकार्ट नहीं है वो भी अगर कहीं फसे हैं तो उनके लिए भी रासन देने की व्यवस्था की जाएगी संकट के समय हम अपने गरीब भाई बहनों को भूखा नहीं रहने देंगे सरकार पूरी व्यवस्था करेगी जन प्रतिदी भाई बहन भी लगे सूची बनाए तागी ततकाल हम ये व्यवस्था कर पाएं